हेलो फ्रेंड्स, मेरे channel free astrology and palm reading में आपका फिर से स्वागत है। आज इस बढ़िया पाम का एनालिसिस करेंगे और इनके क्वेश्चन के आंसर करेंगे और इनके पाम में देखेंगे ऐसी कौन सी बातें हैं जो इस पाम को पॉजिटिविटी देती है, नेगेटिविटी देती है। सबसे पहली चीज़ मैं बता देना चाहूँगा, ये गवर्नमेंट बैंक एम्प्लॉय का पाम है, ये बैंक में जॉब करते हैं और इनका क्वेश्चन है कि क्या इस जॉब, ये इस जॉब से बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड नहीं है और इनका मान, इनका जानना है कि मैं किसी और जॉब की प्रिपरेशन कर रहा हूँ, क्या उसमें मैं आगे बढ़ पाऊँगा या उस या बैंक इस जिस जॉब में अभी प्रेजेंट में हूँ क्या उस जॉब से अच्छे किसी जॉब में मैं जा पाऊँगा। तो आइए देखते हैं कि इनके जहन में ऐसी बात आई ही क्यों और ये इनका जॉब होगा कि नहीं, इनका जो भी सपना है, जो भी ख्वाहिश है वो पूरा होगा कि नहीं। इनकी वर्तमान एज चल रही है ट्वेंटी एट ईयर्स के आसपास। सबसे पहले मैं बता देना चाहूँगा कि इनके जहन में ये बात आई क्यों। तो आप एक चीज़ देखो, सॉरी मैं दिखाना चाहता हूँ, ये देखो, ये देखिए इनके पाम में, ये देखिए सूर्य रेखा। जब एकदम सीधी सूर्य रेखा हो किसी के पाम में तो वैसे इंसान में जो हिम्मत होता है वो बहुत काफ़ी अच्छा, जो कंसंट्रेशन होता है काफ़ी अच्छा होता है। वो लोग अपने मेहनत के दम पे कुछ भी अचीव करने की एबिलिटी रखते हैं और वो कहीं ना कहीं करते भी हैं। वैसे लोगों को लगता है कि मैं कुछ भी करूँगा तो मैं अचीव कर लूँगा। एक संतुष्टि वाली जो नेचर है ऐसे सूर्य रेखा की वजह से उनके लाइफ में देखने को नहीं मिलती। मतलब वो कभी डिस्कम्फर्ट हो जाए या फिर उनको लगे कि नहीं मैं इससे अच्छा कर सकता हूँ, तो उससे आगे वो बढ़ने की हमेशा कोशिश करते हैं और ये कहीं ना कहीं एक अच्छी चीज़ भी है। और जो इनका क्वेश्चन था, सब मेजर क्वेश्चन इनका यही था। तो इनकी एज चल रही है अभी ट्वेंटी एट ईयर्स, तो इनकी एज मेरे समझ से जो चल रही है वो यहाँ पर चल रही है, यहाँ पर इस, इस पीरियड में। तो ये जो ट्वेंटी एट ईयर्स का एज इनको दर्शा रहा है, तो इनके जो जॉब के इंडिकेशन है वो इनके पाम पे लगभग थर्टी टू के आसपास आएंगे। ये देखिए, ये थर्टी टू से थर्टी थ्री के आसपास अच्छे इंडिकेशंस हैं वेल सेटल्ड होने के। एक बार थर्टी इयर्स के आसपास कोई राहु रेखा इनको कट की हुई तो थर्टी इयर्स के आसपास थोड़ी सी परेशानी हो सकती है इनके लाइफ पे, लेकिन थर्टी इयर्स के बाद इनके जीवन में प्रोग्रेस लाइन है थर्टी वन से थर्टी टू के आसपास, थर्टी टू के आसपास से प्रोग्रेस लाइन शुरू है, ठीक है, यहाँ पर ट्वेंटी एट आएगी, थर्टी टू के आसपास से प्रोग्रेस लाइन शुरू है, तो वहाँ से अच्छे खासे योग दर्शा रहे हैं। तो एक बार आप प्रयास करोगे सर तो हो सकता है कि एक बार आपको नाकामयाबी का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन थर्टी वन ईयर्स से आपके पाम पे बहुत अच्छे योग हैं। आप कि इस अपने जॉब को स्किप करके जो भी आप जॉब कर रहे हो आप आगे बढ़ने के बहुत अच्छे योग है। तीन प्रोग्रेस लाइन है, ये दर्शाता ही है कि इंसान अपने जीवन में आगे बढ़ता है, इंसान अपने जीवन में जो भी वो कर रहा है उससे दो कदम आगे बढ़ता है। तो कहीं ना कहीं ये एक अच्छी चीज़ है आपके पाम पे जो आपको सफल बनाने की तरफ ज़रूर आगे बढ़ाएगी।
तो इनके क्वेश्चन का आंसर करते हुए मैं कहूँगा कि फ़िलहाल के समय में तो अभी फ़िलहाल के समय में, प्रेजेंट के समय में तो कोई फ़िलहाल वैसे कोई योग नहीं दिख रहे हैं। आप जो job करो उसको आप कंटिन्यू रखो और आगे चल के एक थर्टी के ईयर्स के आसपास कुछ राहु लाइन का थोड़ा सा, ये देखिए ये राहु लाइन का उतना कोई बहुत ज़्यादा बृहद नहीं है, लेकिन थोड़ी बहुत समस्या देखने को मिल सकती है थर्टी ईयर्स के आसपास, थोड़ी बहुत फाइनेंशियल लॉस टाइप की, लेकिन वैसा कोई विशेष टेंशन वाली बात नहीं है। उसके बाद कंटिन्यू थर्टी वन ईयर से थर्टी, थर्टी वन में, थर्टी थ्री में, फिर थर्टी फाइव में तो बहुत बड़ी प्रोग्रेस लाइन है। तो ये आपको, आप अनएक्सपेक्टेड तरीके से आपके जीवन में रिजल्ट आएगा। अनएक्सपेक्टेड कहने का सेंस है कि जिस चीज़ के विषय में आपने नहीं सोचा होगा वो चीज़ आपको अचीव होगा और अच्छे खासे पैसे के योग भी दिख रहे हैं उस एज से। और मैं जब लक लाइन पाऊँगा तो बताऊँगा कि दोनों टैली करके कि वो कैसे योग दिख रहे हैं पैसे के। अब इनके पाम के जनरल एनालिसिस की तरफ चलते हैं। इनका पाम क्या कह रहा है, ऐसी क्या खास बात है इनके पाम में। तो देखिए इनके पाम में सबसे पहले चीज़ जो मैं एक चीज़ मैं बताना भी चाहूँगा आप लोगों को कि ये इनका माइंड रेखा हार्ट लाइन मिला हुआ है। इसको हार्ट लाइन समझने की गलती ना करें। ये एक प्रकार का वलय है जो शुक्र वलय जिसको मैं कहता हूँ, ठीक है, इसको मैं शुक्र वलय कह सकता हूँ। एक प्रकार का ये वलय है। ये वलय कैसा फल देगा, जब इस वलय पे आऊँगा तो मैं इसके विषय में बताऊँगा। ये कहीं ना कहीं एक प्रकार का मेरे एक्सपीरियंस के आधार अनुसार ये वलय कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत टेंशन देते हुए दिखता है जीवन में, लेकिन मैं बताऊंगा कि इस वलय का इनके लाइफ पर क्या फल आएगा। अब मैं बताऊं इनके माइंड रेखा एंड हार्ट लाइन, ये दोनों इनके मिले हुए हैं। मैंने पहले वीडियोस पे बनाई हुई है। जब ऐसे मिली हो तो इंसान काफ़ी इमोशनल होते हैं, वो काफ़ी इमोशंस भरे रहते हैं उनमें, वो इमोशंस में इंसान डरपोक भी होते हैं कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं उन पर डर की भी आशंका जगी रहती है। और इस लाइन पर आप देखिए जालीनुमा बना हुआ है चेन टाइप का। जब ऐसी चेन टाइप की फॉर्मेशन हो इस लाइन पे तो एकदम से कोई तरह कोई दबाव किसी प्रकार की रहती है, वो लोग जल्दी किसी ना किसी से अटैच्ड हो जाते हैं और वो अटैचमेंट कहीं ना कहीं उनको परेशान करती है। तो हो सकता है कि ऐसे पर्सन जल्दी अटैच्ड हो जाते हैं और जल्दी ट्रस्ट कर लेते हैं उन लोगों पर। तो कभी ना कभी कभी ये चीज़ अच्छी भी है और कभी ना कभी ये चीज़ थोड़ी बहुत परेशानी भरी भी है, क्योंकि जल्दी अटैच्ड होने के बाद, ज़्यादा अटैच्ड होने के बाद हो सकता है कोई आपको कॉर्न कर सकते हैं आपके जीवन में, तो ये एक परेशानी रहती है। तो जब ये मैं इनको बताऊंगा कि इसके लिए इनको क्या करना चाहिए। फिर उसके बाद इनके पाम पे आप देखो जुपिटर को। तो अब मैं इनके पाम के एनालिसिस की तरफ चलता हूँ। जुपिटर फिंगर हो गया, सैटर्न हो गया, शन हो गया एंड बुध हो गया। तो जुपिटर फिंगर छोटा रहा है, सन से सन थोड़ा सा बड़ा रहा है, हल्का सा बड़ा है। तो वैसे में हिम्मती नेचर होगा। सूर्य रेखा भी दर्शा रहा है कि ऐसे इंसान के जीवन में हिम्मत की कमी नहीं होती, वो हिम्मत से ही अपना काम लेते हैं और कंसंट्रेशन अच्छी रहती है। कंसंट्रेशन पावर ऐसे लोगों की काफ़ी अच्छी देखने को मिली है, क्योंकि सूर्य रेखा एक ही है, जब एक रेखा रहे तो एक जगह माइंड एकाग्रचित रहता है, ज़्यादा ज़्यादा और दिमाग नहीं जाता, तो ये एक अच्छी चीज़ है।
और जुपिटर कहीं ना कहीं जुपिटर फिंगर इनका भी स्ट्रेट है तो एक लीडरशिप क्वालिटी भी रहेगी। लेकिन ऐसा जुपिटर फिंगर रहे जैसा इनका इनके पाम पे दिख रहा है तो उस आधार पे ऐसे लोगों का ईगो हर्ट भी होता है समय समय पर। हो सकता है कि इन्हीं की बातें इनको बुरी लग जाती हो, या फिर जो जो ये एक्सपेक्ट करते हैं अपने लाइफ से वो कहीं ना कहीं मिसिंग थोड़ी सी कमी कमी करके आती है इनके जीवन पे। लेकिन ऐसे जुपिटर क्वालिटी इंसान को लीडरशिप तो कहीं ना कहीं दे सकती है, लेकिन पूर्णतः लीडरशिप क्वालिटी के योग नहीं है। ऐसे लोग अपना जीवन यापन शुद्ध शांति से बिताना चाहते हैं, शांत जीवन बिताना चाहते हैं, ज़्यादा अपने जीवन में उतार चढ़ाव की वो उम्मीद नहीं करते। वो चाहते हैं मेरा जीवन अच्छे तरीके से चलता रहे, मैं खुश रहूँ, मेरे फैमिली मेम्बर खुश रहें, जैसा इनका जुपिटर फिंगर है उस आधार पर। शनि फिंगर बहुत अच्छा है तो मेहनत तो दिखती है, ऐसे लोग बहुत मेहनती होते हैं, लेबर करने से वो लोग पीछे नहीं हटते, उन लोग को पता ही नहीं होता कि आलस्य क्या होता है, तो वैसे लोग बहुत मेहनती होते हैं, इसमें तो कोई डाउट वाली बात नहीं है। फिर मैं इनके बुध फिंगर को देखो, बुध फिंगर भी फर्स्ट फ्लोर से ऊपर जा रहा है, तो जब बुध फिंगर फर्स्ट फ्लोर से ऊपर जाए तो वैसे लोग चीज़ों को संभाल के रखते हैं, उनमें अच्छी खासी याददाश्त की क्षमता होती है और वो कागज़ के बड़े पक्के होते हैं, कागज़ के कारोबार से पेपर वर्क में काफ़ी ज़्यादा पक्के होते हैं, वो पेपर वर्क बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो कहीं ना कहीं इनके पाम पे इनके जुपिटर और इनके बुध फिंगर के हिसाब से एडमिनिस्ट्रेशन एडमिनिस्ट्रेशन में ये जा सकते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिशियल वर्क या ऑफिशियल वर्क बैंक में है तो ऑब्वियसली ऑफिशियल वर्क में है, और ये आगे भी ऑफिशियल वर्क में जा सकते हैं। ऑफिशियल वर्क के अच्छे खासे योग आ रहे हैं इनके पाम पे, मैंने इनको बताया भी। फिर मैं अब बताता हूँ इनके पाम पे जो विशेष लाइन है। अब देखिए इनके पाम पे शुक्र वलय के विषय में बताऊँ। देखिए एक जो शुक्र वलय यहाँ से आ गया, ठीक है, तो ये शुक्र वलय पूर्ण नहीं हुआ। जब ऐसा शुक्र वलय हो किसी के भी पाम पे तो आप एक चीज़ तो इसमें नेगेटिव चीज़ आती है, ये नेगेटिव चीज़ ये आती है, कंसंट्रेशन में थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है। वो लोग अपने एम को डिसाइड करने में थोड़े से थोड़ी से परेशानी रहती है, लेकिन पामिस्ट्री है तो पामिस्ट्री में ओवरऑल एनालिसिस का ही वैल्यू होता है, तो ये कभी इनको पैर खींच सकते हैं ऐसा शुक्र वलय है कि कभी कंसंट्रेट करने में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आ सकती है, लेकिन ये शुक्र वलय है तो कहीं ना कहीं इसका फल इनको जीवन पे आना है। अच्छी पर्सनैलिटी होगी, लोग बाग लोग बाग इनसे अच्छे खासे आकर्षित हो जाते होंगे, अच्छे इंसान होंगे। अब मैं इस शुक्र वलय के विषय में बताता हूँ। ये शुक्र वलय देखो आप, ये बुध पर्वत से चली है और यहाँ पर आई, तो कहीं ना कहीं इनकी जो लाइफ पार्टनर होगी वो काफ़ी डोमिनेटिंग होगी। कहने का सेंस है कि इनके पीछे या फिर मतलब डोमिनेटिंग कहने का सेंस है कि केयर करना, इनका ख्याल रखना, ये ये कहीं ना कहीं ये भी उनके लिए बहुत डोमिनेटिंग होंगे, उनको बहुत ज़्यादा लगाव होगा उनसे। मतलब ऐसे पर्सन जो होते हैं ना, सिर्फ वाइफ की बात नहीं कर रहा, जिसके पाम पर भी ऐसे शुक्र वाला है, आप सीधा सीधा कह दो कि आप उनके दिल में लोगों के लिए प्यार होता है, जो भी उनके अपने होते हैं वो लोगों से प्यार करना जानते हैं।
और ऐसा शुक्र वलय जब ज़्यादा इमोशनल अटैच्ड हो जाए इंसान तो ऑब्वियसली बात है कभी ना कभी ये क्षति का भी कारण हो सकता है। एक बार एक बात की मैं बात बताता हूँ, मेरे पास एक पाम आया था, शुक्र वलय था, मैंने उनके जीवन में पूछा कि आपके लाइफ में क्या कि उन्होंने आपको हर्ट किया, क्योंकि ऐसे दस में से सात पाम में ऐसे होते हैं। वो बोले हाँ मैंने कहीं से बहुत, मैं कहीं से बहुत अटैच था, वो मेरे को हर्ट करके चली गई और अभी तक वो इस चीज़ से परेशान है। तो मैंने इनको पूछा भी, तो भगवान के पास इनके लाइफ में ऐसा कुछ अभी तक नहीं हुआ है और मैं चाहूँगा कि ऐसा कुछ नहीं हो। मैं बताऊँगा कि आप इनको देखिए, जब इंसान अच्छे नहीं मिलते जीवन में, आपके लाइफ पार्टनर अच्छे नहीं मिलते, तो हो सकते हैं ऐसी समस्या आ सकती है, क्योंकि ऐसे इंसान जिनके पास में ऐसा शुक्र वलय हो, ऐसे इंसान बहुत डोमिनेटिंग नेचर के होते हैं, मतलब जिसके साथ रहेंगे उसको अपना सब कुछ मानेंगे, उससे उसकी खुशी इनके लिए बहुत मैटर करेगी जीवन में। और इनकी वाइफ भी कहीं ना कहीं ये भी दर्शाता है, इनकी जो वाइफ होगी अगर योग सहयोग से मिले तो वो भी बहुत अच्छी मिलेगी। अब ये हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ तो नहीं बताया जा सकता कि आपको अच्छी ही मिलेगी, क्योंकि ये अनुचित बात हो जाएगी, तो वो मैं नहीं करता। अब जो लोग करते हैं वो करते हैं, मैं नहीं करता। मेरे को जितना नॉलेज है और जितना मैंने एक्सपीरियंस अपने लाइफ में पाया है उस आधार पे ही मैं पाम रीड करके लोगों को बताता हूँ। और जिस जिस चीज़ की, जिस इस चीज़ की मैंने पढ़ाई करी है और ये पढ़ाई करके जो मेरे को समझ में आता है, जो हमारा एक्सपीरियंस कहता है, मैं वैसे ही बताता हूँ, अपने मन से कुछ भी नहीं बोलता। फिर उसके बाद अब मैं देखो इनके पाम पे बुध को, तो इनका बुध वेल डेवलप्ड तो मैं नहीं कह सकता, मीडियम में तो मीडियम में तो मीडियम में समझदारी होगी, कभी कभार ब्लैंकिश का भी योग होगा, कभी कभार इनको कुछ चीज़ें समझने में प्रॉब्लम आती होगी तो इनको उस समय सपोर्ट की आवश्यकता पड़ती होगी, लेकिन वैसा अक्सर नहीं होता होगा, वैसा कभी कभी ही होता होगा। ऐसे बुध जैसे रहते हैं वो इंटेलिजेंट होते हैं, वो अपने काम को फर्स्ट प्रायोरिटी देते हैं जीवन में, वो काम को ज़्यादा महत्व देते हैं, वो काम करते हैं, अपना रूटीन वाइज से चलते हैं, ज़्यादा इधर उधर दिमाग नहीं लगाते। अब मैं इनके पाम पर इनके शन को देखो, शन भी अपने में एक उभार है, बहुत ज़्यादा ब्रॉड नहीं है, बहुत ज़्यादा ब्रॉड नहीं है ऐसा शन इनका, लेकिन ऐसा शन हो तो वही बात आती है, कंसंट्रेशन अच्छी रहती है लोगों की, कंसंट्रेशन पावर उनकी काफ़ी अच्छी होती है। वो एक, एक टाइप से दिमाग में से, एक टाइप जो उनके मन में सेट हो गया वो उसी पर दिमाग लगाते हैं, ज़्यादा इधर उधर दिमाग नहीं भटकाते। और इनके सूर्य रेखा के विषय मैंने बताया, सूर्य रेखा यहाँ से एक्सटेंड कर यहाँ चल रही है, तो कहीं ना कहीं ये बहुत अच्छे योग दर्शा रहे हैं कि जब इतनी बड़ी सूर्य रेखा हो तो वैसा इंसान जो भी करना चाहे अपने जीवन में कर सकते हैं। उनको भी ये चीज़ पता होती है कि मैं जो करना चाहूँ कर सकता हूँ, इसके लिए कोई समस्या वाली बात नहीं है। सूर्य रेखा के साथ साथ सपोर्ट करता है विद्या रेखा। जब ऐसा विद्या रेखा सपोर्ट कर दे सूर्य रेखा को तो फिर कहने ही क्या, वैसे लोगों को बेसिक नॉलेज काफ़ी अच्छी होती है, सूर्य रेखा भी प्रबल है, विद्या रेखा भी अच्छा है, तो कम मेहनत में ज़्यादा मिलने की संभावना है। इससे कहने का सेंस है कि भाग्य से नहीं मिले, लेकिन आपका महत्व ज़्यादा मिलने का जो इनके पाम पर जो मैं बताना चाह रहा हूँ वो ये है कि ये कम पढ़ेंगे ना तो वो, वो और लोगों के मुकाबले ये एक घंटा पढ़ेंगे तो और लोगों के मुकाबले वो तीन घंटे के बराबर ज़रूर होगा। इनमें समझ शक्ति अच्छी होगी, कहने का सेंस ये है। अब इनके लक लाइन पर मैं बताऊँगा तो बताऊँगा कि हो सकता है इनको चीज़ें बहुत लेट से मिलती हों, लेकिन जो समझ शक्ति की मैं बात कर रहा हूँ वो अच्छी है।
अब इनका सैटर्न देखो, इनका सैटर्न भी अच्छा खासा दबा हुआ है, धंसा हुआ है। तो जब ऐसा दबा हुआ सैटर्न रहे तो वैसे में आलस्य रहता नहीं जीवन पे, वैसे लोग आलसी रहते नहीं, आलसी किस्म के होते नहीं, तो आलस्य तो रहेगा नहीं। ये अपना काम ईमानदारी पूर्वक करेंगे और जो इनको अगर कभी किसी चीज़ जगह जाना हो तो ये रूटीन से उठ के अपने टाइम टेबल के हिसाब से अपना काम करेंगे। इनका जुपिटर ठीक है, इनका जुपिटर मीडियम है, साइड से हल्का सा दबा हुआ है, तो फैमिली टेंशन रहेगी इनके ऐसे लोगों के जीवन में। मैं बार बार कहता हूँ कि जब इधर से थोड़ा दबा हुआ रहे तो थोड़ी फैमिली टेंशन रहती है। चलिए कोई बात नहीं, वो ऐसी कोई बहुत बृहद नहीं रहेगी, लेकिन हाँ, ऐसे लोग टेंशन लेते हैं अपने लाइफ में, तो टेंशन मत लीजिए। आपके जुपिटर में और एक जिनके जुपिटर में देखो, एक ये, एक ये दो लाइनें, ये दो लाइनें खड़ी है, तो ये कहीं ना कहीं पैसा रिप्रेजेंट करती है। तो वैसे कोई प्रबल नहीं है तो मैं नहीं बता सकता, बट ये लाइनें अगर एक्सटेंड कर जाए, बढ़ जाए या फिर स्क्वायर का फॉर्मेशन कर ले तो ये अच्छी चीज़ है, ये इनको अच्छा करवाएगी जीवन में, इनको घर मकान द्वार एक अथॉरिटी पोस्ट दिलवाएगी। और इनके जुपिटर पर एक ट्रायंगल जीवन रेखा के साथ बना हुआ है। ऐसी ट्रायंगल जब बनी हो तो इंसान उस पीरियड में अपने जीवन में कुछ अचीव करता है, या अब तो इनका पीरियड ही लगभग होगा बीस इक्कीस के लमसम में ये पीरियड होगा, तो उस एज में इन्होंने कुछ अचीव किया होगा। कहने का सेंस है डिग्री, डिग्री ही मान के चलिए। अभी स्टूडेंट क्या कर सकता है, डिग्री कर ले सकता है, जो स्टूडेंट प्रोफेशन में है या जो बिजनेस प्रोफेशन में बिजनेस को एलोबरेट कर सकता है, बढ़ा सकता है, घर मकान बना सकता है। ऐसा ट्रायंगल दिखाता है जीवन में कुछ अचीवमेंट, तो वो कुछ अचीव हुआ होगा इनके लाइफ में। अब मैं इनके पाम पे देखूं, ये पाम पे मैंने माइंड रेखा के विषय में बता ही दिया, ये माइंड रेखा क्या करती है, इमोशनल होता है ऐसा इंसान, इमोशनल एबिलिटी अच्छी रहती है इनमें, ये इमोशनली अटैच किसी से हो जाए तो फिर वहाँ से निकलना थोड़ी परेशानी भरी बात हो जाती है। इनके जीवन रेखा को देखें, इनका जीवन रेखा यहाँ, इनका जीवन रेखा यहाँ तक मिला हुआ है और चाली नुमाया बना हुआ है, तो इस एज तक लगभग इनका तेईस तक थोड़ी बहुत लाइफ में दबाव रही होगी इनके जीवन में। दबाव कहने का सेंस है थोड़ी बहुत परेशानी भरी जीवन रही होगी, स्ट्रगल पीरियड रहा होगा, चाह के भी ये कुछ नहीं कर पा रहे होंगे। फिर तेईस के बाद उन्नति के योग थे, तेईस के बाद जीवन रेखा एंड माइंड रेखा इंडिपेंडेंट हुई एक ऑफशूट के साथ, एक, एक प्रोग्रेस लाइन के साथ। ये देखो, ये प्रोग्रेस लाइन यहाँ से तो नहीं शो कर रहा, यहाँ देखो, यहाँ एक प्रोग्रेस लाइन के साथ। तो इन्हें बताया इनका चौबीस में लगभग job भी हुआ था इनके लाइफ में। फिर अभी जो इनका मेजर क्वेश्चन था कि आगे, तो आगे यहाँ इस पीरियड में दो राहु लाइन है, एक राहु लाइन तो प्रबल है, ये लगभग आपका ये छब्बीस से छब्बीस के आसपास है, ठीक है। ये वैसा कोई ये फाइनेंशियल लॉस दर्शाता है, वैसा कोई टेंशन नहीं दर्शाता कि वैसा कोई विशेष टेंशन होगा। फाइनेंशियल लॉस किसी ना किसी प्रकार के दर्शाता है, मतलब या खर्च होने हैं अपने ऊपर, या फिर थोड़ा माइंड डिस्ट्रैक्ट रहेगा अपने फैमिली टेंशन को लेकर। फिर उसके बाद एक और जो राहु लाइन है वो उतना प्रबल नहीं है, वो इसका उपाय मैं दे दूंगा तो ये ठीक हो जाएगा, उतना कोई प्रबल नहीं है, ये हो सकता है खुद ब खुद मिट भी जाए। फिर कंटिन्यू थर्टी वन के आसपास तीन प्रोग्रेस लाइन, बहुत बड़ी बड़ी प्रोग्रेस लाइन इनके लाइफ पे है, थर्टी वन से लग लेकर थर्टी फाइव तक, तो बहुत अच्छे योग है आपके प्रगति के थर्टी वन से थर्टी फाइव तक। आप प्रयास करो, ज़रूर होगा आपका, ये तय वाली बात है। मेहनत करो, बिना मेहनत के कुछ नहीं मिलता, तो मेहनत तो करो ही करो आप, और ऐसे योग बनेंगे कि आप करोगे। और आगे भी इनके जीवन में प्रोग्रेस लाइन है, वो मैं दिखाता हूँ आगे भी। ये देखो, ये भी एक प्रोग्रेस लाइन है, यहाँ भी एक प्रोग्रेस लाइन है, तो ये अच्छी चीज़ है। हाँ, उसके बाद एक थर्टी सिक्स के आसपास एक बहुत बड़ा कट भी है, लेकिन प्रोग्रेस लाइन इतना बड़ा है कि भगवान ने आपको बचा लिया, तो उससे टेंशन वाली बात नहीं है। एक हल्का सा राहु लाइन है, तो वो राहु लाइन को उपाय कुछ मैं दे दूंगा अभी, तो उम्मीद था वो मिट जानी चाहिए। नहीं भी मिटे तो आप केयरफुल रहना आपके लाइफ के। ये देखिए, ये इसमें ये थर्टी सेवन के आसपास थोड़ी बहुत परेशानी, थोड़ी बहुत ऐसा राहु लाइन फाइनेंशियल लॉस, मानसिक टेंशन ही दर्शाता है। तो वो मैं बता दूंगा क्या करना चाहिए इस चीज़ के लिए। आप, मैं अभी बता देता हूँ, आप एक गोमेद किसी का भी अगर राहु लाइन ऐसा परेशान करे तो वो राहु की चीज़ों को दान कर सकते हैं, उजला वस्तु, उजली चीज़ों को वो दान कर सकते हैं शनिवार के दिन, रविवार के दिन। और वो उसके बाद वो अपने ऐसी जब कट हो किसी के पाम पे, तो गोमेद का भी वो सहारा ले सकते हैं। गोमेद भी काफ़ी अच्छा फ़ायदा करता है ऐसे में। उसके बाद मैं अब बताना चाहूँगा इनके प्लेनेट को लेके, इनके मंगल को। ये आप देखो, ये मंगल ठीक ठाक है इनके पाम पर, मीडियम में तो एनर्जी रहती है बॉडी में। ऐसे लोग किसी से अगर मिलते जुलते हैं तो फिर काफ़ी अच्छा इम्पैक्ट पड़ता है उनके सामने वाले के जहन पे कि नहीं, एक अच्छा इंसान, एक अच्छा पर्सन है। और हाँ, इनके पाम पे एक चीज़ और ख़ास चीज़ है, ये मंगल रेखा देखो, इतना अच्छा मंगल रेखा यहाँ से दो धारी, जब ऐसी मंगल रेखा निकली हो तो मैं तो ऐसे भी कहूँगा कि आपका राहु लाइन कुछ बिगाड़ भी नहीं सकता, क्योंकि मंगल रेखा जीवन रेखा को सपोर्ट करता है कहीं ना कहीं। तो जब ऐसी मंगल रेखा बन जाए तो फिर कहीं टेंशन वाली बात ही नहीं है, आपका लाइफ बहुत अच्छा है, बहुत दीर्घायु हो आप। दीर्घायु कहने से मतलब 85 तो बचोगे ही बचोगे, तय वाली बात है, उससे ज़्यादा की मैं गारंटी नहीं लूँगा, 85 तो बचना ही है। और ये देखो, ये कुछ जो लाइनें हैं यहाँ पर मंगल पर, ये लाइनें टेंशन दर्शाती है, किसी ना किसी प्रकार की भय लगी रहती होगी, भय की समस्या। मैंने क्लियर भी किया कि आपको कुछ सपने आते थे क्या इनको स्टार्टिंग फेज में आते थे, वो दिख भी रहे इनके पाम पे, तो कहीं ना कहीं भय की आशंका ऐसे लाइनें दर्शाती है। और इनका मंगल ठीक ठाक है, मीडियम है, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। और आप अपने लाइफ में थोड़ा टेंशन कम लो। इस मंगल के लिए आप एक मूंगा धारण कर सकते हो, जैसा आपका मंगल है वो आपको सपोर्ट करेगा आपके जीवन में। फिर मैं आपके पाम पे शुक्र को देखूं, इनका शुक्र बहुत ज़्यादा ब्रॉड नहीं है, मीडियम में। जब ऐसा मीडियम में शुक्र रहता है तो इंसान में सुस्तता रहती है, वो बहुत ज़्यादा एक्टिव नहीं होते, वो सुस्त रहती है। देखिए वो एक्टिव होना चाहते हैं बट कहीं ना कहीं सुस्तता भी उनके जीवन में रहती है, मतलब सुस्त होना है, ये कभी कभी हो सकता है, अगर इस पर वर्क किया जाए तो ये ठीक हो सकता है, लेकिन एक सुस्तता रहेगी इनके जीवन में।
और जब ऐसा शुक्र हो, शुक्र पर ये देख लो आप, ये सब लाइनें लग्जरी के सुख दर्शाते हैं, ऐसे लोग अपना गाड़ी वाहन आराम से खरीद सकते हैं। लेकिन रुकावटें भी हैं। ये जो जाली नुमा बन रहा है ग्रिडल ऑफ शुक्र, इसको कहते हैं ग्रिडल ऑफ वेनस, तो ये कहीं ना कहीं फैमिली टेंशन भी दर्शाता है जीवन में। तो कहीं ना कहीं लग्जरी लाइफ में रुकावटें भी आएंगी, लेकिन हाँ जब ये लाइनें हैं साथ साथ तो वो आपको लग्जरी का सुख ज़रूर देगी। फिर मैं इनके पाम पे देखूँ, पाम पर चंद्रमा, हाँ इनका क्वेश्चन एक और था कि क्या मेरी जो आगे job होगी वो मेरे घर के पास पास होगी या दूर होगी, कि किस किसी ने किन्होंने सॉरी किसी ने इनको बता दिया कि इनका job होगा इनके घर से बाहर होगा। हमारे समझ से सर आपके पाम के हिसाब से आपका घर से नज़दीकी ही होगा जहाँ भी आप रहो, क्योंकि यात्रा को चंद्रमा दर्शाता है। आपके पाम पे वैसे कोई बहुत प्रबल योग नहीं या कोई बहुत प्रबल लाइन नहीं या कोई बहुत प्रबल आपका चंद्रमा नहीं है, मीडियम में है कि आपको घर से दूर ले जाए या फिर जहाँ से आप जन्म लियो वहाँ से दूर ले जाए, तो हमारे नॉलेज के अनुसार आप अपने घर के आसपास ही रहोगे, आपका job वहीं आसपास ही होगा। हो सकता है कि जिस फील्ड में आप जा रहे हो आ घर में पोस्टिंग होम टाउन नहीं मिले, लेकिन जिस चीज़ की भी आप प्रिपरेशन कर रहे हो, लेकिन आगे चल के वो जिस समय आप job आपका हो जाएगा, आप घर के आसपास ही रहोगे। हाँ एक दो लाइनें हैं वो एक यात्रा दर्शाती है, लेकिन कोई बहुत दूर की यात्रा, प्रबल कोई यात्रा वाली इंडिकेशन आपके पाम पे नहीं है कि एकदम प्रबल कोई यात्रा वाली योग है। एक स्क्वायर बना हुआ है तो ये स्क्वायर दर्शाता है कि मनी, वो अपना पैसा बचाने की टेंडेंसी वैसे लोगों में रहती है। ऐसा स्क्वायर जब वो कहीं ना कहीं जब जब चंद्रमा की समय आएगी आपके जीवन पर, ऐसा चंद्रमा आपको हमेशा एक शीतलता प्रदान करेगा आपके माइंड में, चीज़ों को अच्छी तरीके से आप समझ पाओगे। और उसका देखिए जब ज़्यादा स्ट्रांग चंद्रमा हो जाए तो भी वो चंचलता, अति चंचलता आ जाती है, जब बहुत कम स्ट्रांग हो तो एकदम और भी चंचलता आ जाती है। दोनों का सेंस अलग अलग है। तो जैसा इनके पाम पर चंद्रमा है, ऐसे हिसाब से ऐसे लोगों में कंसंट्रेशन पावर अच्छी रहती है, ऐसे लोग कंसंट्रेट अच्छे से कर पाते हैं अपने लाइफ में। इनका ये मंगल थोड़ा सा बहुत उभार नहीं है, तो वैसे में वही बात आ जाती है, ज़मीन जायदाद संबंधी मामले में थोड़ी बहुत परेशानी का सामना कर सकता है, लिटिगेशन वाली समस्या कुछ समन लिटिगेशन वाली कुछ समस्या का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन ऐसे कोई प्रबल योग नहीं है, मीडियम में मंगल है, तो वो चाहेंगे तो थोड़ा प्रयास करेंगे तो इनका खुद का घर मकान ज़मीन भी हो जाएगा अपना पर्सनल, तो ऐसी कोई टेंशन वाली बात नहीं है। लेकिन हाँ कभी न कहीं ना कहीं ये थोड़ी बहुत विवाद दर्शाती है लाइफ में, फैमिली को लेके हो जाए या फिर ज़मीन जायदाद को लेके हो जाए, तो वैसे कोई टेंशन वाली बात नहीं है। ये मूंगा से आपका ये मेरे समझ से ठीक हो जाना चाहिए। फिर मैं अब इनके पाम पे मनी ट्रायंगल को देखूँ, इनके पाम पे बुध रेखा बहुत बढ़िया है। जब ऐसी बुध रेखा हो तो ये कहीं ना कहीं मनी ट्रायंगल भी बना रही है, इतनी बड़ी मनी ट्रायंगल है तो पैसे तो आने ही हैं, और जीवन में प्रोग्रेस लाइन भी है तो ये भी पैसा दर्शा ही रहे हैं। और आप अपने job से सेटिस्फाइड भी हो, आप किसी और फील्ड में जाना चाहते हो, तो ये सारे योग दर्शा रहे हैं कि आपका अदर फील्ड में job ज़रूर होगा जहां आपको कमाई का योग बने, क्योंकि आपके पाम पे कमाई के योग अच्छे हैं। आपका पाम का कलर भी पिंक है, जो पिंकिश कलर होता है वो पैसे को अट्रैक्ट करता है, वो भी एक अच्छी चीज़ है। हाँ, तो अब मैं मेजर चीज़ एक चीज़ बताना चाहूँगा, इनका लक लाइन, लक लाइन थोड़ा सा परेशानी हो रहा है। ये लक लाइन एक्टिवेशन पीरियड था लगभग 25 के आसपास, पच्चीस से छब्बीस के बीच ये आपका कंटिन्यू चला है आपके जीवन में। इनके लक लाइन पे एक बहुत अच्छी चीज़ है, मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये देख लो, ये हमारे समझ से ये मछली का फॉर्मेशन है। ये मत्स्य इनको बहुत पैसा दिलवाएगा इनके जीवन में, अगर ये उस समय तक नहीं मिटा। इसका एक्टिवेशन पीरियड भी लगभग थर्टी वन के आसपास, थर्टी से थर्टी वन के आसपास है और ये कंटिन्यू इनके जीवन में चला है फिफ्टी के आसपास, फिफ्टी टू, फिफ्टी थ्री के आसपास तक इनका लक लाइन कंटिन्यू चला है। ज़्यादा भी fifty five, sorry fifty five के आसपास तक इनका मछली वाला शाइन चला है। <clears throat> तो वैसे में बहुत अच्छे योग हैं सर आपके पाम पे पैसे कमाने के, और आप जिस job के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो और आप चाह रहे हो कि इससे स्किप करके आगे बढ़े, तो वैसे भी वो उसके भी कुछ अच्छे योग आ रहे हैं। ये मछली अभी पूर्ण तो मैं नहीं कह सकता कि पूर्ण बना है, लेकिन हाँ ये मछली का इंडिकेशन बहुत अच्छा है इनके पाम पे, और कहीं ना कहीं ये फिश दिख ही रहा है। जब लक लाइन पर फिश हो तो भाग्य रेखा के पावर में वो वृद्धि करता है, भाग्य रेखा को बढ़ा, भाग्य को बढ़ाता है, भाग्य रेखा के पावर को बढ़ाता है। तो इसका एक्टिवेशन पीरियड भी लगभग थर्टी टू के आसपास से है, और कहीं ना कहीं ये जीवन में कंटिन्यू फिफ्टी फाइव टू फिफ्टी सिक्स तक आपको प्रगति दिखा रही है। आप प्रिपरेशन करो, आपका ज़रूर होगा, और आप प्रयासरत रहो अपने जीवन में। पैसे के भी योग काफ़ी अच्छे हैं। दो तीन चीज़ों से इनके पाम पर मैं कह सकता हूँ इनके जीवन में थर्टी वन से पैसे आने स्टार्ट होंगे। और आप जो सोच रहे हो, आपको ये job से पसंद नहीं है, आप दूसरे job में जाना चाह रहे हो, तो वहाँ के भी एक अच्छे योग हैं कि आपके वो job होने के बहुत संभावनाएँ हैं। आप प्रयास करो। इनका अंगूठा देख लो आप, इनका अंगूठा फर्स्ट बैलेंस उतना स्ट्रांग नहीं है, तो कहीं ना कहीं व्हील पावर में कमजोरी होगी, डर की समस्या होगी। इन्होंने पूछा भी था, मैंने बताया हाँ डर की समस्या होगी, ये अंगूठा उतना स्ट्रांग नहीं है। सेकेंड फोर भी थोड़ा सा उतना स्ट्रांग नहीं है। डिज़ायर की लाइनें हैं, डिज़ायरेबल रहेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं एक भय लगा रहेगा। अपने जो अपने जो हित हैं उनकी रक्षा करने में ऐसे लोगों को थोड़ी बहुत प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। तो आप ज़्यादा लोगों से इंटरेक्ट ना करो, हमारा सजेशन यही रहेगा आपके लिए, क्योंकि आप बहुत इमोशनल हो। और हाँ ये देखिए यब बना हुआ अंगूठा पर, तो जब ऐसा यब रहे तो वो अपने घर में, ये नई चीज़ मैं बता रहा हूँ, वो अपने जो जहाँ उनका नेटिव प्लेस है, जहाँ जन्म हुआ हो, वो अपने घर में एक अच्छे मुकाम को हासिल करते हैं, एक प्रतिष्ठित व्यक्ति के नाम से जाने जाते हैं और उभर के सामने आते हैं। और ऐसा योग इनको कहीं ना कहीं सपोर्ट भी इनके जीवन में, इनके लाइफ पार्टनर, इनके फ्रेंड्स से ज़रूर दर्शाता है। तो आपका जो क्वेश्चन था उसका आंसर करते हुए मैं कहूँगा आप प्रिपरेशन को थर्टी वन से अच्छे योग आ रहे हैं, ज़रूर कहीं ना कहीं जीवन में आपके बदलाव होंगे और आपके लाइफ में प्रगति के भी अच्छे योग हैं, मत्स्य भी बना हुआ है, तो आप प्रयास करो, आपका होने का संभावना और पैसे भी अच्छे खासे आपके जीवन में रहेंगे। और हाँ, आपके घर से नज़दीक ही आप रहोगे, वैसे कोई प्रबल योग नहीं है कि आप घर से दूर जाओ। तो आई होप हमने आपके क्वेश्चन का आंसर किया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे लाइक कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।